हेलो एब्रीबन दावद की चन में आपई बहुत सुबागत है आज में ले गया हूं रतालू की सबजी आप लोगों नीरतालू की चार्ट तो भुहत खाई होगी पर में आज आप लूप लोगर 이제 सब्जी को आई हू कुले पना है और इसकी चाट भी बनती है इसने बहुत अच्छी मात्र में पोटेशियम, मिनरल्स और वाइटमिन्स होते हैं इसको बनाते हैं मैंने यहां पर लिया है जुद्धक्र मेरिया है 1200 ग्रतालु यहां पर दो मीडियम साइ्ज के दर्सप्रा और एकasun को बन्च लिया है सबसे पहले की ठीट माँआका अच्छीपर नया मैं सब्सक्राइटर लया ऑपैस्ट कर अधा क्तवराश होँ दही यहां अधा कटवरी में सब्सक्राइब मसाला बन्या पाउडर लिया है आधा चम्मच हल्दी नमक स्वाथ के अनुसार एक चम्मच लाल मिर्ष और एक चम्मच जीरा लिया है इन सब को अच्छे से हमें मिक्स करते हुए फिर्ट लेना है इधर हमारा ऑईल भी अच्छे सी गरम हो चुका है जब गरम हो जाए तो इससे पहले हम चुति हमारे रतालू हमने काटके रखे हैं इसको हम हल्का सा भून लेंगे और एक लिए आधा अच्छे से भून चुके मैंने बहार निकाल लिया है मैंने ओल के अंदर डाल दिया है आधा चम्मच अज्वाइन यो डाजेशन में हम रख पेस्टि श्राच लाह जा लिजाश करों संधों करने शर्ते डरेकश टेसीन के तरह ईसने वगन प्म पेस्ट करते है जब तक की सब्खी लिज़ा कर दो कि में तक की मत अपनी रिखा है शर्टी शर्टियो खुलू है यह पीज़ार से शора ब्लस सब्रेट थौर देलगे निया अधके अधके अधक्यक्यक्त। जो पानी चाते में अधकी और भीषद नलीगें रहे दिए हूऊ पानी सेट बहुत नापैर करते हम उस सब्सकाइगा बहुत है यह तक नंदिए नियसी को, जब तक यह एक्स्ती तरह पानी सूक ना जाये और अच्छे से पक जाएगा तब तक हमें इसको बूनना है तब सब भूने करना है तिक अच्छा जया है नियुका हूँ किटना अच्छा कर अच्छा पाओ अच्छा कलर आगया है मैंने श्रक्तम गोले हैं जो बैसे मसाले डालने के बाद जो डावशा है पर जो हम लोग असे डालते हैं तो दही फटने के चांसे होते हैं और दही के अंदर ही आकर मसालों को घूल लिया जाए तो एक तो ग्रेवी बहुत थिक बनती है और दूसरा स्वाद इसका बढ़ जाता है अब मैंने जो रतालू है उन्हें भी मैंने मसाले में डाल दिया है और रतालू को हम इसमें दो मिनट के लिए ऐसे ही भूनेंगे अच्छे से बहुनने के बाद इसमें से वापयो से ओयल निकलने लग गया है तो मैंने इसमें डाल दिया है गेड़ ग्लास पानी अब ग्रेवी की मातरा अपने अनुसार रख सकते हैं आप चाहे तो इसको लेट लगाके दो सीटली में पका सकते हैं अब लिट लगा के अधक के रख दिया है पांच मिनट में इसको पकाऊंगी मीडियम आज पर दीमी आज पर दस तबंडरा मिंट में तयार हो गई है सब्जी बनके विखकल तयार हो चुकी है धन्या से मैं इसको गार्नेश कर दिया है अब चाहे तो इसमे दो सीटी लगा सकते हैं पहली सीटी तेज आज पर और एक सीटी बाद वली सीटी आप इसको धीमी आज पर लगा सते हैं और सब्जी अच्छे से गल जाएगी यहां इस अब मैं इसको सर्फ करूंगी खुश्पयों बहुत अच्छी आ रही है सब्जी में से दोस्तों इस रेसिपी को ट्राइ जरूर करिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा आपको यह रेसिपी कैसी लगी बहुत ही निट्रिशनल रेसिपी है यह बहुत ही फाइदेम होता है और मेगनेशियम और वाइटेमिन C से भरपूर होता है तो दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए मेरे संगा आप फेस्बूक पर जोड़ साते हैं और मेरे रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइए रेसिपी को लाइक शेयर करना मत बूलिएगा थैंक यू फ्रेंड्स